Hi friends, assalamualaikum, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए बिल्कुल नई लेकिन बहुत ही फ़ायदेमंद रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि है Weight Loss Churan। कितना भी पुराना मोटापा हो, कुछ ही दिनों में यदि आप इस चूरन को लेंगे फ्रेंड्स तो जमी हुई जो फैट है, जो मोटापा है, वो बहुत ही तेज़ी से कम होने लगेगा। इस चूरन को आप पहले एक महीना भर लेकर देखिए, आपको यकीनन बहुत ही फ़ायदा होगा। अगर आप इस चूरन को रेगुलर लेंगे तो 100% गारंटी के साथ आपका 5 किलो वज़न ज़रूर कम होगा। और इस चूरन के साथ अगर आप एक्सरसाइज या डाइट करते हो तो 10 किलो वज़न तो कम होगा ही होगा। और ये नुस्खा इतना फ़ायदेमंद है फ्रेंड्स कि हमारे बॉडी में जो एक्स्ट्रा फैट है वो मोम की तरह पिघल जाता है। इस चूरन को आप स्टोर करके रख सकते हैं और घर के ही चीज़ों से, मतलब हमारे किचन में जो मौजूद है चीज़ें, उन्हीं से आज हम इस चूरन को बनाने वाले हैं। इसे आप बड़े ही आसानी से बना सकते हैं। इसे आपको दिन में दो बार, मतलब सुबह के नाश्ते से पहले निहार पेट और रात में सोने से पहले एक चम्मच इस चूरन को हल्के गर्म मतलब गुनगुने पानी के साथ लेना है। ये चूरन Weight Loss के साथ साथ जोड़ों का दर्द, कमर का दर्द, पेट के हाजमे के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। कब्ज़ की शिकायत जिन लोगों को होती है उनके लिए भी ये चूरन बहुत ही फ़ायदेमंद है। आप इस चूरन को डेली यूज़ कर सकते हैं, इससे आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैंने 100 ग्राम के करीब सौंफ लिया है। सौंफ जो होती है वो हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करने में हेल्प करती है। तो सौंफ का रोल बहुत ही अहम होता है हमारे Weight Loss के लिए, क्योंकि हमारा पेट साफ़ होगा, डाइजेशन क्लीन होगा तो Weight Loss हमारा बहुत ही फास्ट होगा। तो सौंफ मैंने 100 ग्राम लिया है। उसी क्वांटिटी में मतलब 100 ग्राम ही मैंने लिया है ज़ीरा। ज़ीरा जो होता है वो वज़न को कम करने के साथ साथ बहुत सी बीमारियों से हमें बचाता है। ज़ीरे के सेवन से एक्स्ट्रा फैट बर्न होता है, डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, इम्यूनिटी को बढ़ाता है। ज़ीरे के सेवन से कोलेस्ट्रॉल और शुगर लेवल भी कम होता है। 100 ग्राम ही मैंने लिया है अजवाइन। अजवाइन हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करती है, बदहज़मी को दूर करती है, एक्स्ट्रा फैट को बर्न करने में मदद करती है। सर्दी खांसी की दवा होती है अजवाइन। अजवाइन हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाती है, तो 100 ग्राम मैंने लिया है अजवाइन। और यहाँ पे 100 ग्राम ही मैंने लिया है मेथी। मेथी जो होती है वो हार्ट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, digestive system को कंट्रोल में रखती है, इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाती है, बालों के लिए और स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैंने एक फ्राई पैन रख दिया था गैस पर, तो उसे गर्म कर लिया है। फ्लेम को मीडियम रखना है और सौंफ को मैं यहाँ पे रोस्ट कर रही हूँ। तो हमें इसे मॉइस्चर निकलने तक रोस्ट करना है। सब चीज़ों को मॉइस्चर निकलने तक रोस्ट करना है, 2 से 3 मिनट तक, और फिर इसे निकाल लेना है। तो हमें इसे ज़्यादा भूनना नहीं है, ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, इसे हमें हल्का गर्म करना है बस, ताकि इसका मॉइस्चर निकल जाए और पीसने में आसानी हो। तो देखिए ये हो चुकी है, मैं इसे निकाल लूँगी और इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। तब तक दूसरी जो चीज़ें हैं उसे हम रोस्ट कर लेंगे।
तो देखिए उसी सेम फ्राई पैन में मैंने ऐड किया है ज़ीरा। ज़ीरे को भी उसी तरह हमें रोस्ट करना है, ज़्यादा जलाना नहीं है, हल्का सा रोस्ट करेंगे। इसे भी हम निकाल लेंगे दो से तीन मिनट बाद। तो इसे मैंने दो से तीन मिनट अच्छे से रोस्ट कर लिया है। तो इसे मैं निकाल लूँगी और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। अब उसी फ्राई पैन में हम ऐड करेंगे अजवाइन। अजवाइन को भी इसी तरह दो से तीन मिनट तक हम भून लेंगे लो फ्लेम पर, क्योंकि अजवाइन बहुत ही जल्दी भून जाती है। तो लो फ्लेम पर हमें इसे भून लेना है। तो देखिए दो से तीन मिनट मेरे हो चुके हैं, इसे भी मैं निकाल लूँगी और ठंडा होने के लिए हम इसे भी छोड़ देंगे। ये सब चीज़ों को मैं अलग-अलग भून रही हूँ ताकि कुछ चीज़ें जल्दी भून जाती है, किसी को टाइम लगता है, तो ये सब चीज़ों को अलग-अलग भूनना है। तो देखिए मेथी को भी मैं इसी तरह भून लूँगी। मेथी को हम ऐसे ही पीस लेंगे तो वो पीसने में बहुत ही प्रॉब्लम होती है, जल्दी पीसी नहीं जाती है मेथी। तो हल्का सा इसे रोस्ट करना है, तो ये बहुत ही अच्छे से इसका पाउडर बन जाएगा। तो देखिए इसे मैं ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। अब जो सौंफ हमने सबसे पहले भून लिया था उसे मैं पीस लूँगी। तो देखिए मिक्सर में मैंने इसे पीस लिया है, तो ये बहुत ही अच्छे से पाउडर बन चुकी है, स्मूथ पाउडर बनती है। तो इसे मैं निकाल लूँगी। अब दूसरी जो चीज़ें हैं उसे भी हमें इसी तरीके से पाउडर बनाना है। तो अजवाइन को भी मैं इसी तरह पीस लूँगी। तो देखिए अजवाइन भी मेरी पीस के रेडी हो चुकी है। इसे भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी, सौंफ के साथ मिला दूँगी। ज़ीरा लिया है मैंने, ज़ीरे को भी इसी तरह पीस लेना है। देखिए जो रोस्ट करके रखा था ज़ीरा उसे भी मैंने पीस लिया है, इसे भी मिला देंगे। अब मेथी को जो हमने रोस्ट करके रखा था उसे भी मैंने पीस लिया है। तो बहुत ही अच्छी पाउडर बन गई है, देखिए स्मूथ पाउडर बन जाती है रोस्ट करने से। तो इसे भी हम मिला लेंगे। अब यहाँ पे मैंने लिया है सौ ग्राम के ही करीब सौंठ। जितने भी Ingredients हैं सब मैंने सेम क्वांटिटी में लिए हैं, सौ ग्राम ही मैंने सब चीज़ों को लिया है। तो इस तरीके की सौंठ आती है, मार्केट में आसानी से मिल जाती है। तो इसे भी हमें पाउडर बनाना है, इसे हमें रोस्ट नहीं करना है, डायरेक्टली पाउडर बनाना है, फिर इसे छान लेना है। तो देखिए मैंने इसे छान लिया है, तो इसमें जो धस्सी वगैरह होती है वो निकल जाती है। तो इसे भी हम मिला लेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे वन टेबलस्पून काला नमक। सेंधा नमक जो होता है उसे हमें इसमें ऐड करना है। तो ये पाचन शक्ति को बढ़ाने में हेल्प करता है, गैस की प्रॉब्लम को दूर करता है और बॉडी में जो एक्स्ट्रा फैट होता है उन्हें बर्न करने में ये हेल्प करता है। तो काला नमक मैंने इसमें मिला दिया है वन टेबलस्पून। और ये सब चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स करना है, या आप इसे छन्नी से भी छान सकते हैं, तो बहुत ही अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये Weight Loss Churan बनके रेडी हो गया है। आप भी इसे घर पे आसानी से बना सकते हैं। घर में जो चीज़ें मौजूद होती है हमारे किचन में, उसी से आप इस चूरन को बना सकते हैं। बहुत ही फ़ायदेमंद है। जितने भी Ingredients हैं बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं हमारे हेल्थ के लिए। तो इस चूरन को आपको एक चम्मच सुबह नाश्ते से पहले, मतलब देखिए इस तरीके से 1 टेबलस्पून आपको लेना है। पानी के साथ, हल्के गुनगुने पानी के साथ आपको इसे लेना है, या आप पानी में भी इसे मिक्स करके ले सकते हैं। तो सुबह निहार पेट नाश्ते से पहले और रात में सोने से पहले आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक महीना आप इसको लेकर देखिए तो आपको इसका रिज़ल्ट खुद ही पता चलेगा। तो video pasand aata hai to like ज़रूर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा share करना अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, और चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।